भगवान श्री कृष्ण एक संदेश देते हैं, अंतकाले च मामेव स्मरन मुक्त्वा कलेवरम, यह प्रयाति स मद भावम याति नास्ति अत्र संशय। जो व्यक्ति मृत्यु के समय शरीर को त्यागते हुए भगवान का स्मरण करता है, ऐसा भगवत भाव में आया हुआ व्यक्ति, भगवान कहते हैं स प्रयाति यह मद भावम याति नास्ति अत्र संशय, निश्चित ही भगवान को प्राप्त कर लेता है। अंतमति सो गति हम लोग सुनते हैं। लोग इस अंतमति को बनाए रखने के लिए अपने बेटा बेटी का नाम भगवान के नाम पर रख लेते हैं कि जिससे कम से कम आखिरी समय में अगर मोह ममता के कारण बेटे का ही नाम पुकारें तो भगवान का नाम तो होगा। तो कैसे भी नाम मुख से निकले और गति हो। हम सभी लोग इस दुनिया में अपनी प्रगति के लिए सोचते हैं और सद्गति के लिए सोचते हैं। प्रगति करना चाहते हैं सांसारिक उन्नति के लिए और सद्गति की कामना करते हैं कि मरकर भी हम दुर्गति को प्राप्त ना हो, अधोगति को प्राप्त ना हो। तो सांसारिक सफलता के लिए और पारमार्थिक सफलता के लिए जीवन प्रभु में होना बहुत आवश्यक है। जो भी आप काम करते हैं उस काम को जीवन यापन के साथ साथ जीवन दाता के साथ जोड़िए कि जीवन देने वाले परमात्मा ने जो भी हमारे सेवा वृत्ति नौकरी जो लगा दी है, वो नौकरी किसी इंसान की हम नहीं कर रहे हैं, हम भगवान की नौकरी कर रहे हैं।
इसको हम खूबी से करते जाएं, उतने से संतुष्ट हो जाएं, जितना दिया, जैसा दिया, जिस तरह का दिया, भगवान का धन्यवाद करते हुए जी सकें। धन्यवाद करता हुआ व्यक्ति जिए तो उस व्यक्ति के जीवन में संतुष्टि आती है। शिकायत करते हुए जीता है तो चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो जाती है और प्रभु की भक्ति भी ठीक से नहीं होती। इसलिए हमेशा ये ध्यान रख लीजिए, मिले हुए प्रसाद को धन्यवाद के साथ स्वीकार करना, जो नौकरी मतलब कर्म करने से जो कुछ प्राप्त हुआ। लेकिन इस बात को जरूर ध्यान रखना कि अपने कर्म को आपने बहुत खूबी से करना है। और जब आप कर्म करते हैं तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि आपका हृदय और बुद्धि दोनों का तालमेल होना चाहिए। प्रेमपूर्ण भी हो, युक्ति युक्त भी हो, बुद्धिपूर्वक भी कर्म करें, आधा अधूरा नहीं। भावनाएं जब जुड़ जाएंगी आपके कर्म में, तब वो कर्म प्रेम से भरा हुआ आपको ज्यादा आनंद देगा और भक्ति भी बनेगा। ऐसे समझिए कि जो लोग पूजा को कर्म धंधे की तरह करते हैं, वो किसी तरह उस कर्म को निपटाने की सोचते हैं, बस पांच दस मिनट में नाम वाम जपो, जल्दी से माला पूरी करो, फूल वूल चढ़ाओ भगवान को और फिर अपने काम में जाना है, लेट हो रहे हैं। तो ये प्रेम प्रकट करना नहीं हुआ, ये एक कर्म और एक क्रिया आपने पूरी की। जैसे आपका हृदय उससे जुड़ जाएगा, तब आप ये नहीं सोचते कि मैं पांच मिनट या दस मिनट जितनी देर भी आप खड़े हैं, आपके हृदय का प्रेम प्रकट होगा। मतलब जब आप घर से बाहर निकलते हैं तो छोटे से बच्चे को, कोई पोते को, पोती को, कोई अपने पुत्र और पुत्री को, छोटे से बच्चे को दुलार कर आप जाते हैं, तो उस समय आपका कर्म प्रेम से भरपूर हो जाता है। तब ऐसे नहीं भागते भागते नहीं सिर पे हाथ रखते। अगर भागते हुए भी सिर पे हाथ रखेंगे तो भी आपके हृदय से प्रेम प्रकट होगा। कितना भी जल्दी हो जाना, आप जब भगवान के मंदिर में जाते हैं तो ये समझ लेना आपके फूल वहां नहीं पहुंचते, आपका प्यार वहां पहुंचता है। अपनी श्रद्धा को, अपने प्रेम को प्रकट कीजिए।
और ये तभी होता है जब आप छोटे बच्चे को प्यार करते हैं तो ये मेरा प्यारा, मेरा लाडला, मेरा स्नेह का पात्र, मेरे वात्सल्य का पात्र, मेरा बच्चा, जब आप कहते हैं आपके हृदय का प्रेम प्रकट होता है। जब आप कहें मेरा भगवान, मेरा दाता, मेरा मालिक, मेरा सब कुछ, मेरा दाता, सब कुछ देने वाला, मेरी रक्षा करने वाला, मैं उसके चरणों में सिर झुकाकर प्रणाम करना चाहता हूं। मंत्र या कोई विधि महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण प्रेम है। तो इसका मतलब है कर्म तो किया लेकिन उसमें हृदय को जोड़ दिया। और जब आपका हृदय जुड़ जाता है तो ये ध्यान रख लीजिए कि वो कर्म फिर आपका पूर्ण कहलाता है। ये ऐसे ही है जैसे पक्षी के दोनों पंख, एक से ही उड़ना चाहे तो नहीं उड़ सकता पक्षी, एक टांग से आप नहीं चल सकते, दोनों चाहिए आपको। प्रणाम भी करते हैं आप तो दोनों हाथ जोड़ते हैं ना, तो एक हाथ हृदय वाला है, कोमल, लेफ्ट हैंड जो है हार्ट उधर ही है ना, तो हृदय से प्रेम से भरा हुआ एक हाथ, दूसरा हाथ बुद्धिमत्ता और कर्म से भरा हुआ, इन दोनों को जोड़ के ही भगवान की वंदना करते हैं। हृदय भी चाहिए, मस्तिष्क भी चाहिए, कर्म भी पूरा करना, प्रेम भी पूरा, दोनों चीजें मिल जाएं तो फिर कृपा जरूर होगी, निश्चित रूप से होगी। इसलिए कोई भी कार्य करते हो तो ये देख लेना कि इसमें मेरा हृदय जुड़ा या नहीं जुड़ा। उदाहरण से समझिए, एक पुराना उदाहरण हमारे देश में दिया जाता रहा है कि अंधा और लंगड़ा व्यक्ति जंगल में अग्नि में फंस गए। जंगल की आग बड़ी भयंकर मानी जाती है। भयंकर इस रूप में होती है कि वो चारों तरफ घेर लेती है, बीच में खाली दिखाई देता है और चारों तरफ आग, और फिर जो गोल घेरा बीच का बचता है वो धुआं बन जाता है, वो एक बवंडर बन जाता है। बवंडर बन के वो गोल गोल घूमता हुआ घुटने लगता है आदमी। उस समय में बच के निकलना आसान बात नहीं होती। कोई भी दुख जब इंसान को घेरता है तो एक तो सांस लेना मुश्किल हो जाता दुख में, बड़ा लंबा गहरा सांस खींचता है आदमी, जैसे कोई गला दबा रहा हो। अक्ल काम नहीं करती। मुसीबत में आदमी दूसरे से कहता तुम मुझे कुछ बताओ मैं क्या करूं, मुझे कुछ सूझ नहीं रहा। दुख हमेशा इसी तरह करता है। दोनों घिर गए आग में और बाहर निकलना चाह रहे हैं। अब लंगड़े आदमी के पास आंखें हैं लेकिन दौड़ नहीं लगा सकता। इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिनके पास आंख है, दिमाग है, अक्ल है, बड़ी बातें करेंगे, चल नहीं पाते, वो कर नहीं पाते कुछ भी। वो बातें करेंगे, सम्मेलन होगा बड़ा बड़ा, पर्यावरण के लिए कुछ करना चाहिए, मौसम बिगड़ रहा है, लोग बीमार होते जा रहे हैं, तरह तरह के वायरस फैल रहे हैं, धरती का संतुलन बिगड़ रहा है, जलवायु बिगड़ गई है, आदमी का जीना मुश्किल हो रहा है, सबको पेड़ लगाने चाहिए, पेड़ कितने लगाने चाहिए, तो फिर वो गिनती बताते हैं कि भारत में तेरह प्रतिशत वन है, होने चाहिए थर्टी परसेंट, तभी हम जीवन को ठीक से जी पाएंगे, बादल ठीक समय में बरसेंगे, गर्म सर्द नहीं इस तरह का होगा, गर्मी में ज्यादा गर्मी, सर्दियों में ज्यादा सर्दी, बरसात जहां पड़नी चाहिए वहां पड़ेगी नहीं और जहां पड़ रही है वहां ज्यादा गिर रही है। वो बहुत बढ़िया बोलते हैं वो लोग, आपने सुना होगा, बड़े बुद्धि बुद्धि वाले लोग जो होते हैं, बुद्धिजीवी कहलाते हैं ना, उनकी बातें आप सुनेंगे बड़ा बढ़िया बोलते हैं। उनकी बात सुनते हुए हृदय पर भी असर आता है कि आपको जो सांस ले रहे हो, ये ऑक्सीजन ये कौन दे रहा है? ये पेड़ पौधे। छोटा सा घास भी आपके लिए गैस का, ऑक्सीजन का सिलेंडर है। एक आदमी को पूरे वर्ष में बारह पेड़ चाहिए जीने के लिए, हर महीने का एक पेड़, तो बारह पेड़ तो आपको लगाने ही चाहिए। और फिर कुछ बच्चे हैं, कुछ बूढ़े हैं, कुछ रोगी हैं, उनके हिस्से के कौन लगाएगा, वो भी आपको लगाने। अब बातें तो बहुत अच्छी हो गई, वो लोग हाथ उठवाएंगे सबके, और उसके बाद आप देखिए जिन्होंने भाषण दिया वही पेड़ नहीं लगाएंगे।
जिन्होंने लगा दिया वो जाकर देखेंगे भी नहीं कि हमने पेड़ लगाए थे, हमारी ज़िम्मेदारी थी, वहाँ पानी भी देते, उनको पशुओं से भी बचाते। सांस लेना है हमको। तो बड़ी बातें करके जाएँगे बुद्धिजीवी लोग। उनके पास आँख है, दिमाग है, पाँव नहीं है, वो चलते नहीं है। कुछ वे लोग हैं जिनके पास आँख तो नहीं है, दिल है। उनसे किसी ने कहा, पीपल को नहीं काटना, बरगद को नहीं काटना, तुलसी लगाना। तो तुलसी का पौधा लगाएँगे, फिर तुलसी के चारों तरफ़ धागा बांधेंगे, फिर पेड़ के चारों तरफ़ धागा बांधेंगे, पीपल के चारों तरफ़ धागा बांधेंगे। हम तुम्हारी रक्षा का वचन देते हैं, तुम हमारी रक्षा करना। जैसे बहन भाई, एक धागा प्रेम का ही तो है, वो बाँध कर बहन भाई के प्रति प्रेम जताती है और भाई कहता है, मैं तुम्हारी रक्षा करूँगा। इन लोगों के पास हृदय है, लेकिन करते भी हैं। उनसे तो अच्छे हैं जो कुछ भी नहीं करते। लेकिन ज़िंदगी कब चलेगी? जब दोनों मिल जाएँ, दिल भी और दिमाग दोनों पंख से जब उड़ना शुरू करोगे तो आसमान को पार कर सकते हो। दोनों चीज़ें चाहिए। दुनिया में बहुत सारे भक्त लोग उसी तरह के हैं, जिनके पास परंपराएँ आ गई, प्रथाएँ आ गई, रिवाज आ गए, रिवाज के कारण करते जा रहे हैं। हमारे पहले वालों ने किया इसलिए हम कर रहे हैं, आगे वाले भी वैसे करेंगे। वो दिमाग लगाने को तैयार नहीं है। बुद्धिजीवी को आप ज्ञान वाले को भक्ति दो और भक्ति वाले को ज्ञान दो। जब दोनों के पास दोनों चीज़ें हो जाएँगी, इस दुनिया का भला हो जाएगा। ये बहुत आवश्यक है।
परम पूज्य श्री Sudhanshu ji Maharaj के पावन सानिध्य में विराट भक्ति सत्संग दिनांक 28 से 31 मार्च 2024। कार्यक्रम की रूपरेखा शुभारंभ 28 मार्च 2024 सायं साढ़े चार से सात बजे, उनतीस से 31 मार्च 2024 प्रातः साढ़े आठ से ग्यारह बजे, सायं साढ़े चार से सात बजे। विशेष कार्यक्रम मंत्र दीक्षा 31 मार्च दोपहर 12 बजे। स्थान पावन धाम आश्रम, नजदीक देवीलाल चौक, करनाल। आयोजक Vishwa Jagriti Mission करनाल मंडल। संपर्क सूत्र, आप सपरिवार सादर आमंत्रित हैं।
परम पूज्य श्री Sudhanshu ji Maharaj के पावन आशीर्वाद से ध्यान व अध्यात्म Guru Dr Archika दीदी के पावन सानिध्य में गोविंद ध्यानम।
मन को सदैव आत्मा में स्थिर करने का योग करने वाला पापरहित योगी सुखपूर्वक ब्रह्मस्पर्श का परम सुख प्राप्त करता है।
दिनांक 20 और 21 अप्रैल 2024। कार्यक्रम की रूपरेखा 20 अप्रैल 2024 सायं साढ़े चार से साढ़े छः बजे, 21 अप्रैल 2024 प्रातः 10 से साढ़े बारह बजे एवं सायं साढ़े चार से साढ़े छः बजे। स्थान वरदान लोकाश्रम, Ghodbunder, Thane road, Mira road east. आयोजक वरदान लोकाश्रम, मुंबई। संपर्क सूत्र।